हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे देखने वाले हैं difference between C and C plus plus structure. तो यहाँ पे मोस्ट यहाँ पे एग्जाम हो या फिर इंटरव्यू क्वेश्चन हो तो उसमें पूछे जाने वाला मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है कि जो सी लैंग्वेज है उसके structure में और C प्लस प्लस के structure में उन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो हमारे पास यहाँ पे सेवन से एट पॉइंट्स है, उसको हम यहाँ पे समझने वाले हैं और अच्छी तरीके से समझेंगे कि ताकि हमें कोई एग्ज़ाम में या फिर इंटरव्यू में पूछा जाए तो हमें कोई दिक्कत ना आए। पर उसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है ताकि ऐसे ही coding रिलेटेड वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे जो C structure है तो उसका भी आपको वीडियो मिल जाएगा। आपको अगर structure सीखना है सी लैंग्वेज में या फिर C प्लस प्लस में तो उसके वीडियोस भी हमने चैनल पे ऑलरेडी बनाए हुए हैं, उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए हम यहाँ पे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर वन की तरफ। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा है कि only data members are allowed, it can not have member function. तो यहाँ पे जो C structure है वहाँ पे हमें पता है कि हम उसके अंदर ओनली डेटा मेंबर्स ही लिख सकते हैं, हम यहाँ पे फंक्शंस यानी कि मेथड्स को structure के अंदर नहीं लिख सकते। हम जो वहाँ पे लिखते हैं ना वॉइड मेन या फिर यहाँ पे वॉइड सम, वॉइड क्यूब, वो सारे फंक्शंस हम यहाँ पे structure के अंदर सी, सी में नहीं लिख सकते। पर यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है कि can hold both member function and data members. तो यहाँ पे C प्लस प्लस का जो structure है उसमें डेटा मेंबर और मेंबर फंक्शन दोनों हम यहाँ पे उसके अंदर डिक्लेयर कर सकते हैं, उनमें कोई एरर नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे हम दूसरे पॉइंट में देखते हैं can not have static member. जो वेरिएबल के टाइप होते हैं उसमें से एक होता है स्टैटिक। तो हम यहाँ पे सी के अंदर स्टैटिक मेंबर यहाँ पे डिक्लेयर नहीं कर सकते, पर यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है, can have static member. तो C प्लस प्लस में हम यहाँ पे स्टैटिक डेटा मेंबर को यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं, हमें एरर नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पे बढ़ते हैं नंबर थ्री में। तो हमने यहाँ पे लिखा है can not have a constructor inside a structure. तो यहाँ पे जो सी है, सी लैंग्वेज, उसके structure में क्या है, हम यहाँ पे उसके अंदर कंस्ट्रक्टर को डिक्लेयर नहीं कर सकते इनसाइड the structure. और यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है कि कंस्ट्रक्टर क्रिएशन is allow. यहाँ पे C प्लस प्लस के structure के अंदर हम कंस्ट्रक्टर को क्रिएट कर सकते हैं, हमें कोई एरर नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे हम ये तो देख सकते हैं कि सी, जो सी लैंग्वेज है उसके structure से हमें यहाँ पे C प्लस प्लस के structure में ज़्यादा बेनिफिट मिल रहे हैं। आगे हम यहाँ पे वो भी देखते हैं।
तो यहाँ पे हम देखते हैं पॉइंट नंबर फोर। तो यहाँ पे हमने लिखा है कि direct initialization of data member is not possible. जो हमने structure के अंदर जितने भी डेटा मेंबर्स लिखे हैं उसको हम डायरेक्टली वैल्यू को हम असाइन नहीं कर सकते। और यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है, direct initialization of data member is possible. हम यहाँ पे डेटा मेंबर को डायरेक्टली वैल्यू असाइन कर सकते हैं, हम यहाँ पे हमें एरर नहीं मिलने वाली। और यहाँ पे C प्लस प्लस में हम डायरेक्टली असाइन नहीं कर सकते। और यहाँ पे हम देखते हैं पॉइंट नंबर फाइव, और यहाँ पे हमने लिखा है writing the struct keyword is necessary. जो C है उसके अंदर structure में जब हम डिक्लेयर करते हैं तो हमें यहाँ पे लिखना पड़ता है स्ट्रक्ट, हमारे structure का नेम, और बाद में हम यहाँ पे उसका यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो या फिर डेटा मेंबर्स उसको हम एक्सेस कर सकते हैं। पर यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है, writing the struct keyword is not necessary. हम यहाँ पे डायरेक्टली structure के नेम से एक्सेस कर सकते हैं, हमें स्ट्रक्ट कीवर्ड मेन फंक्शन के अंदर कोई लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम देखते हैं सिक्स पॉइंट। तो यहाँ पे आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग coding रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। तो हम नंबर सिक्स में यहाँ पे हमने क्या लिखा है, do not have access modifier या फिर स्पेसिफायर। हम यहाँ पे एक्सेस स्पेसिफायर जो है उसका यूज़ नहीं कर सकते C structure के अंदर। एक्सेस स्पेसिफायर क्या होता है, पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड, वो C अलाउ नहीं करता। पर यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है, support एक्सेस स्पेसिफायर। तो यहाँ पे हम एक्सेस स्पेसिफायर यूज़ कर सकते हैं लाइक पब्लिक, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड। और यहाँ पे सेवन पॉइंट भी इससे रिलेटेड ही है। यहाँ पे हमने क्या लिखा है कि data hiding is not possible. यहाँ पे obviously data hiding is not possible because यहाँ पे जो C है उसका structure में एक्सेस स्पेसिफायर अलाउड नहीं है, तो डेटा हाइडिंग तो नहीं होगा। पर यहाँ पे C प्लस प्लस में क्या है कि data hiding is possible because यहाँ पे C, C plus plus structure है उसमें एक्सेस स्पेसिफायर है। तो जब हम यहाँ पे प्राइवेट एक्सेस स्पेसिफायर यूज़ करेंगे तो हम यहाँ पे structure के बाहर उस डेटा मेंबर को एक्सेस नहीं कर सकते। तो इस वजह से C प्लस प्लस के structure में डेटा हाइडिंग इज पॉसिबल. तो यहाँ पे आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर कर देना। अगर आपको ये इमेज चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी telegram चैनल की लिंक होगी, वहाँ से जाके आप ये इमेज को भी देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।